Self-discipline एक skill की तरह है और किसी भी दूसरे skills की तरह जितने जएदा आप इसे करने के कोशिच करते है उतना ही ये powerful होता जाता है आप इसे अपने जीवन पर कैसे लागू कर सकते है इनके लिए 10 बहुत ज़रूरी Self-discipline tips है जिनके बारे में अब आप इस वीडियो के जरिये जानेंगे तो शरू करते हैं पहली tips से Pursue a mission यानि किसी एक मकसद को बहतर बनाना Mission का simple मतलब है हमारा कोई ठोस goal होना और perfect mission का होना आपके burning desire को पाने में आपकी 100% help कर सकता है इसलिए किसी एक mission को fix करके तब तक उस पर बने रहना सीखे जब तक आप अपना burning desire ना हासिल कर ले दूसरा focus on building self-discipline in one area of your life first यानि अपनी life के किसी एक segment में self-discipline बनाने पर ध्यान देना एक साथ एक से ज्यादा segment में ध्यान देने से distraction की स्थिति बदा हो सकती है इसलिए ये ज़रूरी है कि शरुवात करते समय किसी भी एक segment पर अपने self-discipline की पकड़ मजबूत करे एक बार जब आप ऐसा कर लेते हैं तो self-discipline आपकी life के दूसरे सभी segments में impact करता है जिन से फिर आपको उतनी मेन दूसरे segment में नहीं करनी पड़ेगी जितनी आपने अपने first segment में की होगी तीसरा focus like a spartan यानि एक सयमित इंसान के तरह ध्यान लगाना ये बात सच है कि एसी बहुत सी तरकीबे है जिनके जरीए अपने self-discipline को बढ़ाना possible है लेकिन एक बार में सारी तरकीबे आजमाने के बज़ाए ये अच्छा होगा कि आप अपने सभी self-discipline segment को एक एसी तरकीब जो आपके लिए ज़्यादा comfortable हो उस पर शांती से patience के साथ focus करके ज्यादा से ज्यादा results हासिल कर सकते है चोथा, schedule it यहाँ schedule का मतलब है daily routine बनाना एक बहतर schedule होना self-discipline को बहुत आसन बना देता है क्योंकि आप जानते है कि आप कब कहा है, कब तक है और क्या कर रहे है बहतर schedule बनाने के लिए आप अर्रोज to-do list का भी इस्तमाल कर सकते है to-do list के बारे में अगर आपको पता ना हो तो उपर आयप बटन पर गलिक करके उनका पुरा वीडियो देख सकते है लेकिन पहले आप ये वीडियो पुरा देख ले उसके बाद पांच वां spend more time with successful people यानि अपना ज्यादा time सफल लोगों के साथ बिताना आवार लोग और losers के साथ बाहर घुमने और चिल मरने के साथ ज्यादा time मत बिताओ क्योंकि आप जिन के साथ भी अपना सबसे ज्यादा time बिताते हैं तो आप भी उन में से एक हो जाते हैं मतलब कि आप जैसे लोगों के साथ रहते हैं उन से आपकी energy level, motivation, आपके thoughts, आपकी health, age यह सब कुछ reflect होता है इसलिए अपने self discipline को मजबूत करने के लिए उन लोगों के साथ रहना चुने जो कही ना कहीं success हो या बेहतर सोच रखने वाले हो छठा, grow your willpower like you would a muscle यानि अपने इच्छाशक्ति को जितनी आपकी मांसपेश यह मजबूत होती है उनकी तरह बढ़ाना विलपावर भी self discipline की तरह एक skill है यह कुछ हैसा है जो हमारे अंदर पहले से ही develop होता है लेकिन उजगर किये हुआ नहीं होता अगर हम regular exercise करने की आदर डाले तो इनसे जैसे हमारे muscles मजबूत बनते हैं विल्कुल वैसे ही हमारा willpower भी जल्दी उजगर होता है और धिरे-धिरे मजबूत होता जाता है साथवा, don't break the chain यानि जो भी हम करते हैं उसे हमेशा जारी रखना याद रहे कि self discipline जीवन के आखिर तक का कोई मेरत हो नहीं है बलकि ये अच्छी चीजों की आदत बनाने के लिए एक वेग यानि समानतर गती प्रवाड़ करता है एक बार जब आप कोई अच्छी हैबिट अपना लेते हैं और ये अपने आप चलती रहती है फिर इन्हें manage करने के लिए self discipline की बहुत कम ज़रूरत होती है इसलिए आप जो भी regular base पर कुछ अच्छा करने के शुरूआत करें उसे बार बार चारी रखे आठवा routines are invaluable यानि दिन चट्या बेश किमती है लेकिन तभी अगर वो अच्छा result प्रोवाइड कर सके तो अगर आपके पास एक daily routine होता है जो आपको आपके सभी goals आपकी health, आपकी wealth, आपकी spirituality वगेरे सबकी और progress दे सके तो set discipline में कभी कोई issue नहीं हो सकता लेकिन अगर आपका कोई daily routine नहीं है तो हर दिन सही decision लेने के लिए set discipline रखना लगबग impossible है इसलिए एक daily routine बनाए और इन्हें follow करें जिनसे आपको set discipline के लिए लगातर practice करने की ज़रूरत लगबग पुरी हो जाएगी मांसिक रूप से ठोस बनने के लिए जब भी ज़रूरत पड़े तब इन चार तरकी बोका उपयोग करें पहला tough situations में कुद को बनाए रखने के लिए अपने छोटे छोटे गोल्स को bit size में यानि छोटे छोटे लेवल्स के साथ set करें दूसरा अपने दीमाग को अपने गोल्स की तरफ हर तरह से powerful करने के लिए अपने dreams को अपने mind में visualize करें तीसरा हमेशा अपने आप से अच्छी और positive बाते करें चोथा हर चीज में excitement या उतावले पन को control करने के लिए गहरे श्वास लेने की तरकीब अपना है 10. capability exceeds belief यानि छमता विश्वास से भी ज्यादा कारगर होती है जब भी आपको ऐसा लगए कि आप और आगे नहीं जा सकते तो अपने mission के बारे में सोचे और अपना belief बनाये रखे क्योंकि ऐसी स्थिती तब आती है जब आप अपने mission के लिए अपनी सारी capabilities को ने अच्छा वर कर दे लेकिन आपको फिर भी अपने अंदर थोड़ा सा belief उजागर करने की ज़रूरत होती है कहने का मतलब यह है कि belief तभी आपको सबसे अच्छे से काम लगएगा जब आप अपनी सारी capabilities को पूरा जोग चुके होंगे self-discipline को अपने अंदर develop करना हो या जब भी आपको self-discipline increase करने की ज़रूरत हो तो यह 10 self-discipline tips हमने आपको अभी जो बताई इन्हें अपनी life में सही से apply कर अमेशा बनाए रखे और अपने तई किये रास्ते पर अमेशा बेजिदक आगे बढ़ते रहे और अगर आप और भी डिपने जानकरी पाना चाहते हैं इन 10 self-discipline tips के बारे में तो यह book self-discipline, powerful techniques from billionaires, navy seals, spartans, olympic athletes and entrepreneurs आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए जो लिखी है best self-discipline author Dominic Mann ने इस book को खरीदने या online e-book डाउलेड करने के लिए description में दियेगे link पर click करें और purchase करें Success is a actually short race whose print fueled by self-discipline just long enough for habit to kick and take over फिर मिलेंगे अगले वीडियो में ने topic के साथ तब तक के लिए धन्यवाद and keep connecting with us always